गुड इवनिंग एवरीवन जिनका कल एक बार एग्ज़ाम है, वो प्लीज़ थर्ड सेमेस्टर वाले ध्यान से सुन लो। सबसे पहले आपने क्या करना है गूगल पे जाना है। जब आप गूगल पे जाते हो तो आपने सर्च करना है सी ओ ई जे यू जब आप इसको सर्च करते हो तो आपकी जो फ़र्स्ट वाली साइट खुलती है C O E J U dot com इसको आपने क्लिक करना है। जब आप क्लिक करोगे तो आपके लेफ़्ट साइड पे, पे यहाँ पे लिखा है paper link for UG third sem आपने इसको क्लिक करना है। जब आप इसको क्लिक कर रहे हो तो आपके पास ऐसे खुल के इंटरफेस आएगा। फिर आपने जो आपका सेंटर वाला है आपने इसको क्लिक करना है जो सेंटर वाला आ रहा है। जब आप इसको क्लिक कर रहे हो ये कभी कभी बीच में क्लिक नहीं होता है। क्लिक करने के बाद ये ओपन का ऑप्शन आ रहा है इसको ओपन करना। जब आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे ही आपकी अटेंडेंस मार्क होगी और उसके बाद यहीं पे आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड होगा। अभी तो ये दिखा रहा है time is over for online attendance लेकिन कल जो है जब आप इस लिंक को ओपन करोगे आपने क्या करना है गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद C O E J U search करना है, जो आपको वहाँ पे सबसे पहले सी ओ जे डॉट कॉम मिलेगा तो उसमें आपने क्लिक करना है। उसके बाद लेफ़्ट साइड पे आप देखना, मैंने आपको बताया जो लेफ़्ट साइड पे आपको दिख रहा है, जो मैंने आपको बताया, यही paper link for U G third sem पे क्लिक करके जब आप इसको क्लिक करोगे तो फिर आपका, मैंने बताया जब आप इसको क्लिक करोगे तो आपको ऐसे इंटरफेस खुलेगा। फिर आपने इसको सेंटर वाले को क्लिक करना है। जब आप इस सेंटर वाले को क्लिक करोगे तो यहाँ पे ओपन पे क्लिक करना। ये ओपन पे क्लिक किया, फिर आपका कल इंटरफेस जो है वो आपका ऐसे खुल के आएगा, ठीक है। अभी तो ऐसे दिख रहा है, कल आपका ऐसे खुल के आएगा। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा what is your course type. तो आपने कोर्स टाइप पे यहाँ पे सीबीएसई और नॉन सीबीएसई लिखा हो, तो आपने क्या करना है, अगर आपका सीबीएसई है तो आपने सीबीएसई पे मतलब टिक करना है। जब आप इसको प्रेस करोगे तो अपने आप ये डॉट हो जाएगा, और जिसका नॉन सीबीएसई वो नॉन सीबीएसई करेगा। और इस टाइम जो मतलब हमारे कॉलेज के बच्चे जो पेपर दे रहे हैं वो है सीबीएस सीबीसीएस का है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा what is your student ID. तो स्टूडेंट आईडी जो है वो कहाँ लिखी होती है, आप अपना रोल नंबर खोलोगे उसके यहाँ पे फ्रंट पे स्टूडेंट आईडी लिखी होती है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा what is your university examination roll number. आपने रोल नंबर कौन सा लिखना है, जो आपको रोल नंबर दिया जाएगा आपने वो रोल नंबर लिखना है। जब आपने सीबीएस को क्लिक कर दिया उसके बाद आपको यूनिवर्सिटी आईडी आपने डाल दी, फिर आपने एग्जामिनेशन रोल नंबर डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहा है क्लिक here for attendance. जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे ना तो आपकी अटेंडेंस मार्क हो जाएगी। जब आपकी अटेंडेंस मार्क हो जाएगी तो आपको पता है कैसा शो होगा कि आपकी अटेंडेंस लग गई है। हाँ, जब आपकी अटेंडेंस लग जाएगी तो आपको ये शो होगा कि your today's attendance is mark thanks. तो आपको मतलब आ जाएगा कि आपकी अटेंडेंस जो है मार्क हो गई है, ठीक है। फिर उसके बाद जब आप एक बारी आपको क्या होगा, पहले पहले तो 10 बजे लिंक खोलते थे अटेंडेंस के लिए, लेकिन आजकल ऐसा नहीं करते हैं। आजकल साढ़े आठ बजे के बाद अटेंडेंस के लिए लिंक खोल देते हैं। तो आपने क्या करना है, साढ़े आठ बजे के बाद क्या करना है, उस लिंक पे जाना है जो मैंने आपको बताया, उस पर जाके अपनी अटेंडेंस मार्क करनी है। जब आप वहाँ पे जाके ये करोगे तो आपको ये शो होगा your your today's attendance is mark.
जब ये अटेंडेंस मार्क हो जाती है, आप ये आपने साढ़े आठ से लेके दस पंद्रह तक का आपके पास टाइम होता है, आप कभी भी अटेंडेंस लगा सकते हो। दस पंद्रह के बाद ये लिंक बंद हो जाता है। उसके बाद इसी लिंक पे जो आपने जहाँ पे अटेंडेंस लगाई थी उस लिंक पे वापस जाना है, वहाँ पे आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। तो जो आपका क्वेश्चन पेपर आएगा आपने वो अपना कोर्स कोड चेक करना है और वहाँ से अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है। जब आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते हो तो उसके बाद आप अपना पेपर स्टार्ट करना लगना। और उसके बाद अगर आपको कभी-कभी पेपर नहीं मिले तो आप आ, मतलब अपने व्हाट्सएप ग्रुप से पीडीएफ ले सकते हो या फिर मतलब किसी से फ्रेंड से ले सकते हो कि अगर आपको नहीं पता चल रहा है कि क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं हो रहा है। और उसके बाद आपने क्या करना है, जब आप क्वेश्चन पेपर मिल जाता है तो आपने अपना आंसर लिखना स्टार्ट करना है। और आंसर के लिए आपको बताया है कि ये होती है ए फोर साइज शीट, ठीक है, ये होती है ए फोर साइज शीट। तो आपने इसमें क्या लिखना है, आपने लिखना है, एक्चुअली मेरे पास एक पड़ा हुआ है, ठीक है। आपने सबसे पहले जिसका थर्ड सेम का एग्जाम है उन्होंने थर्ड सेम वालों ने अपना फ्रंट पेज निकालना है, जिसका फिफ्थ सेम का एग्जाम है उन्होंने फिफ्थ सेम के लिए अपना फ्रंट पेज निकालना है। जैसे मेरा फिफ्थ सेम है तो मैंने अपना फिफ्थ सेमेस्टर का ये निकाला हुआ, तो आपका थर्ड सेम का तो आप थर्ड सेम वाला फ्रंट पेज निकालना। एग्जामिनेशन में आप लिखना जो आपकी स्ट्रीम है और जो आपका सेम है वो लिखना। सब्जेक्ट पे लिख देना जो आपके सब्जेक्ट का पेपर है, और पेपर में आप लिख देना कि एक्सटर्नल एग्जाम है। कोर्स नंबर पे आप लिखना, जिसको कोर्स कोड नहीं पता है आपके रोल नंबर में जब आपका पेपर है वहाँ पे कोर्स कोड भी लिखा है, सब्जेक्ट भी लिखा है, और यहाँ पे डेट लिखनी है। और यहाँ पे आपने पेज नंबर वन लिखना है, यहाँ पे अपना यूनिवर्सिटी रोल नंबर डालना है, यहाँ पे अपना नेम, फादर्स नेम, एग्जामिनेशन और सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट में वो आता है जो आपका सब्जेक्ट होता है। और उसके बाद कोर्स कोड जो मैंने बताया आपको, कोर्स कोड आपके रोल नंबर में लिखा होगा। डेट लिखने के बाद सिग्नेचर करना है। और टोटल नंबर ऑफ पेजेस आपने कब लिखने हैं, जब आप एक बार पेपर कर लो तो फिर आपने काउंट करना है आपने कितने पेजेस हुए हैं, और बाकी आपने कुछ भी नहीं छेड़ना है। उसके बाद नेक्स्ट जो शीट है वो आपने ब्लैंक छोड़नी होती है। आप इसको शीट नंबर टू भी दे सकते हो या कुछ भी नहीं दे सकते हो, वो आपकी मर्जी है। उसके बाद आपने हर शीट पे क्या लिखना है, शीट नंबर लिखना है और साथ में जिस दिन जो डेट पे एग्जाम है वो डेट लिखना है, और यहाँ पे आपने सिग्नेचर करना है। और जिसके सिग्नेचर नाम वाले हैं तो वो अपने नाम वाले सिग्नेचर नहीं करना। जैसे मेरे, मैं सिग्नेचर अपने नाम के करते थे तो इसलिए मैंने अपने सिग्नेचर नहीं किया, तो इसलिए आप शीट नंबर और डेट डालना। देखो जैसे मैंने हर शीट नंबर पे शीट नंबर और डेट डाला है, तो ऐसे करके आपने अपना जो है आंसर शीट्स करनी है। और आपकी जो आंसर शीट्स है वो फोर्टी फोर ज़ीरो, फोर्टी से ज़्यादा अबव नहीं होनी चाहिए, उससे कम हो सकती है, ट्वेंटी फाइव लगाओ, ट्वेंटी सिक्स लगाओ, बट उससे ज़्यादा फोर्टी से ज़्यादा नहीं। और आपने क्या करना है उसके बाद जब आपने ये आंसर लिख दिया, सब कुछ बना दिया, फिर आपने पीडीएफ बनानी है। आप जो पीडीएफ है वो टैब स्कैनर से भी बना सकते हो या फिर डॉक्यूमेंट स्कैनर से भी बना सकते हो। और जो पीडीएफ है वो कॉम्प्रेस करके बनाना ताकि पीडीएफ जो आपकी छोटी बने। उसके बाद जब आप एक बार पीडीएफ बना लेते हो उसको ड्राइव में या फिर फाइल में सेव कर लो। जब आप एक बार ड्राइव या फाइल में सेव कर लेते हो तो आपने ईमेल पे कैसे सेंड करना है मैं आपको बताती हूँ।
जो आपने अटेंडेंस ली होगी ना, जैसे आपने जहाँ पे अटेंडेंस मार्क की होगी, आप अपनी अटेंडेंस का स्क्रीनशॉट लेना, उसके नीचे ही आपको ना लिंक आ जाता है कि आपने ये वाले लिंक पे सेंड करना है सी ओ ई जे यू जब आप एक बार अटेंडेंस करोगे ना, उसका स्क्रीनशॉट याद से लेना ताकि आपको पता चले कि आपने कौन सी ईमेल पे सेंड करना है, ठीक है? जैसे अभी आपको ईमेल आई है जैसे देखो ये ईमेल आती है यूनिवर्सिटी की ये वाली ईमेल है तो आप एक बार फिर भी अपने अटेंडेंस शीट पे चेक कर लेना। इसको आपने क्लिक किया, जब आप इसको क्लिक करोगे तो आपका ऐसे करके खुलेगा। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे क्या करना है, सब्जेक्ट पे लिखना है अपना नेम, यूनिवर्सिटी रोल नंबर और ये सब। और यहाँ पे अटैच कैसे करनी है, ये आपको एरो दिख रहा है, यहाँ पे अटैच फाइल करनी है। आप ये अटैच यहाँ से भी कर सकते हो या फिर आप अटैच अपने ड्राइव से भी कर सकते हो, इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव। जब आपने इसको क्लिक किया तो आपकी जो माई ड्राइव में हो गई, जैसे इसमें तो कोई पीडीएफ नहीं है, जैसे जो पीडीएफ होगी आपने उसको क्लिक करना है और उसके बाद जब आपने सेंड करनी है तो ये ऑप्शन आता है सेंड का, ये एरो वाला दिख रहा है, ये ऑप्शन आता है सेंड का, तो आपने इसको दबाना है, आपकी पीडीएफ सेंड होगी। और आप कैसे चेक कर सकते हो कि आपकी पीडीएफ सेंड हुई है नहीं नहीं हुई है, आपने अपने जीमेल में जाना है। जीमेल में जाने के बाद ये राइट साइड पे तीन एरो दिख रहे हैं, यहाँ पे चेक करना है, ये सेंड पे चेक करना है। ये देखो जो आपने सेंड की होगी वो आपकी ईमेल यहाँ शो हो जाएगी और आपको यूनिवर्सिटी वालों का मैसेज भी आ जाता है, ये देखो congratulation we receive your email. जब ये मैसेज आ जाएगा, कभी कभी किसी को नहीं आता है तो आपको ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, कभी कभी नहीं आता है। जब आपको, जब आपने ये पीडीएफ सेंड कर दी तो आपने इसका स्क्रीनशॉट लेना है और अपने शीट के लास्ट पेज पे स्टिच करना है, क्योंकि जब आप नेक्स्ट डे वाइवा देने जाओगे तो आपका ये चेक किया जाएगा कि आपने ये स्क्रीनशॉट चिपकाया या नहीं चिपकाया। तो thank you everyone.